जय हिंद भाइयों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आपके ही अपने चैनल Fantasy Zone में। तो भाइयों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे मुल्तान सुल्तान वर्सेस क्वेटा के बीच होने वाले psl के थर्ड मैच के बारे में। मैच के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे, प्लेयर वाइज एनालिसिस करके बताएंगे कि कौन-कौन से प्लेयर सबसे इंपॉर्टेंट पिक्स रहेगा इस मैच में आपके लिए। साथ ही साथ कैप्टन वाइस कैप्टन का सबसे बेस्ट चॉइस कौन होने वाला है, कौन बनेगा आज का गेम चेंजर ग्रैंड लीग में, सब कुछ खुलकर डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो भाइयों, यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करूं इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई फ्रेश वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। और साथ में अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो ना, तो टेलीग्राम जुड़ना भी बहुत जरूरी है। मैच के रिलेटेड जो भी फाइनल अपडेट होता है, फाइनल टीम कॉम्बिनेशन होता है, फाइनल पिच रिपोर्ट होता है, वो सब कुछ आपको फ्री में हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलता है। तो भाइयों, टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पर मिल जाएगा, आप सीधा लिंक पर क्लिक करके भी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। साथ ही साथ भाइयों, इस वीडियो में आपके लिए गिव अवे भी है, तो वीडियो फुल वॉच जरूर कीजिएगा, क्योंकि गिव अवे का सवाल कभी भी आ सकता है। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। मैच खेला जाने वाला है मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम मुल्तान पाकिस्तान में। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो इंटरनेशनल टी ट्वेंटी यहाँ पे हुआ नहीं, psl का एक मैच हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पेसर को ज़्यादा हेल्प मिल रहा है, ठीक है। 74% विकेट जो है वो पेसर को मिला है और सिर्फ 26% विकेट यहाँ पे स्पिनर को मिला है। तो पेसर को यहाँ पे मतलब ज़्यादा मदद मिलने वाला है, ये बात को ध्यान में रखना। और बाकी स्कोरिंग पैटर्न के ऊपर बात की जाए तो एवरेज स्कोर यहाँ पे 175, मतलब इस मैच में आपको 170 के आसपास स्कोर देखने को मिल सकता है। 170 के ऊपर भी स्कोर आपको आराम से देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये बैटिंग फ्रेंडली पिच है। तो ये बात को ध्यान में रखना। बाकी लास्ट जो psl मैच हुआ था, इस मैच इस वेन्यू में चेजिंग टीम ने ये मैच जीता है। तो भाइयों, ये सारे चीज़ों को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है अगर आप इस मैच में भी एक डिफरेंशियल टीम कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हो तो। तो चलिए सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आज का ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन तैयार करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से। मोहम्मद रिजवान आपको देखने को मिलेगा मुल्तान सुल्तान की तरफ से। देखिए 73, 61, 11, 24 और 75, यानी कि पांच मैच की बात की जाए तो ओवरऑल तीन मैच में ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस आया है और एक मैच में 24 जैसे एवरेज परफॉर्मेंस और एक मैच में फ्लॉप रहा है। यानी कि इनफॉर्म बल्लेबाज है, आपको कवर करना है स्मॉल लीग के टीम में और कैप्टन वाइस कैप्टन का भी सेफ चॉइस रहेगा, ठीक है ना। चलिए बाकी यहाँ पे क्वेटा की तरफ से आपको देखने को मिलेगा एस अहमद, सरफराज अहमद, ठीक है। रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं। एक मैच में 22, 15, 33, 56 और 15, यानी कि एवरेज परफॉर्मेंस आप मान के चल सकते हो, सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत डाउन है। तो भाई ग्रैंड लीग में एज ए ट्रम्प कार्ड इनको आप ट्राई कर सकते हो भाई, ठीक है। तो भाइयों ये रहा विकेट कीपिंग सेक्शन का कुछ लेखा जोखा। आइए फाइनली विकेट कीपिंग सेक्शन को फिल कर लेते हैं। तो भाइयों एक टीम में हम मोहम्मद रिजवान को ट्राई करेंगे, एक टीम में एस अहमद को ट्राई करेंगे और बाकी एक टीम में दोनों विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ हम जाएंगे, ठीक है। तो चलिए टीम नंबर वन क्रिएट करते हैं हम मोहम्मद रिजवान के साथ। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं। देखिए जेटसन रॉय आपको देखने को मिलेगा क्वेटा की तरफ से 39 का बैटिंग एवरेज है और बाकी लास्ट चार मैच की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो एक मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया है, 61 का ताबड़तोड़ पारी इन्होंने खेला है और बाकी चारों मैच में फ्लॉप रहा है। लेकिन psl में तबाही मचाता है भाई, ये बात को ध्यान में रखना। और पिच बैटिंग फ्रेंडली है, ठीक है। आप स्मॉल लीग में भी कवर करना चाहिए इनको और साथ में ग्रैंड लीग में भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। साथ ही साथ डब्ल्यू समेत आपको देखने को मिलेगा। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो देखिए रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है। लास्ट पांच मैच की बात की जाए तो एक मैच में भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस नहीं किया है और बारह का बैटिंग एवरेज है। तो मैं भाई इन इस मैच में ड्रॉप करने वाला हूँ स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में, ठीक है। बाकी यहाँ पे इफ्तिखार अहमद आपको देखने को मिलेगा। रिसेंट फॉर्म सत्रह, तेरह, दस, इक्यावन और चार, मतलब यानी कि पांच मैच की बात की जाए ना तो एक मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया है, लेकिन थोड़ा बहुत बॉलिंग का भी बैकअप आपको मिल सकता है, ये बात को ध्यान में रखते हुए आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो और बाकी स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। पच्चीस का बैटिंग एवरेज है। एस शकील आपको देखने को मिलेगा। रिसेंट फॉर्म देखिए ग्यारह, twenty two, forty four, thirteen और ट्वेंटी। पांच मैच की बात की जाए तो दो मैच में एवरेज परफॉर्मेंस और एक मैच में चवालीस जैसे ठीक ठाक परफॉर्मेंस। ये रहा भाइयों क्वेटा की तरफ से बैटिंग सेक्शन का कुछ लेखा जोखा। आइए बाकी यहाँ पे मुल्तान सुल्तान की तरफ से बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एस मसूद। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो देखिए एक मैच में three twenty, thirty five, zero, thirty five, यानी कि आप तीन मैच में एवरेज परफॉर्मेंस आप मान के चल सकते हो और बाकी दो मैच में फ्लॉप रहा है। थर्टी टू का बैटिंग एवरेज है, स्मॉल लीग में कवर करना है भाई, ठीक है। और साथ में यहाँ पे यू खान आपको देखने को मिलेगा। यू खान का जो करंट फॉर्म है पांच मैच में से सिर्फ दो मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया, फिफ्टी टू और थर्टी, और बाकी तीनों मैच में फ्लॉप रहा है। बैटिंग एवरेज भी कुछ खास नहीं है, ट्वेंटी वन का बैटिंग एवरेज है। तो आप स्मॉल लीग में इनको ड्रॉप कर सकते हो, ग्रैंड लीग में इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। चलिए, और डेविड मिलर स्मॉल लीग में कवर करना है, ग्रैंड लीग में भी कवर करना है। ग्रैंड लीग में एक टीम में आप कैप्टन ट्राई कर सकते हो अगर फर्स्ट इनिंग्स में मुल्तान सुल्तान के बैटिंग आए तो, ठीक है, क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली पिच है। बाकी इनका रिसेंट फॉर्म की बात की जाए ना तो देखिए यहाँ पे 13, 5, 11, 30 और 25। पांच मैच की बात की जाए तो इनके मतलब लास्ट दो मैच में एवरेज परफॉर्मेंस, बाकी तीनों मैच में फ्लॉप रहा है। लेकिन बैटिंग एवरेज है ना वो 35 का बैटिंग एवरेज रहता है और इंपॉर्टेंट रहेगा इस मैच में क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली पिच है, तो ये बात को ध्यान में रखना। और साथ में कायरन पोलार्ड आपको देखने को मिलेगा बैटिंग सेक्शन से। तो भाइयों इनका जो बैटिंग एवरेज रहता है वो 31 का रहता है। रिसेंट फॉर्म बहुत ही लाजवाब है, आप देख सकते हो 50, 19, 43, 57, 20, हर मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आ रहा है। पांच मैच की बात की जाए तो एक मतलब दो मैच में एवरेज परफॉर्मेंस और तीनों मैच में ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस इन्होंने दिया है। स्मॉल लीग में इनको कवर करना है अगर फर्स्ट इनिंग्स में मुल्तान सुल्तान का बैटिंग आया तो। तो भाइयों ये रहा बैटिंग सेक्शन का कुछ लेखा जोखा। आइए फाइनली बैटिंग सेक्शन को फिल कर लेते हैं। तो भाइयों जर्सन रॉय को हमने कंफर्म अपने तीनों टीमों में ट्राई किया है, ठीक है, और डेविड मिलर को हमने ट्राई किया है, ठीक है ना। कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करेंगे डेविड मिलर को अगर मुल्तान सुल्तान फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करते हैं तो, ठीक है ना। चलिए बाकी एक स्पॉट यहाँ पे फिल करेंगे इफ्तिखार अहमद के साथ, और साथ में भाइयों बाकी यहाँ पे हम फिल करेंगे एस मसूद के साथ। बाकी यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन है, तो ऑलराउंडर सेक्शन में मोहम्मद हफीज, देखिए रिसेंट फॉर्म दो run zero wicket, forty nine run एक विकेट, जीरो रन एक wicket, twenty eight run zero wicket और लास्ट मैच में 69 रन दो विकेट, ठीक है, 32 का बैटिंग एवरेज रहता है, ठीक है। पांच मैच की बात की जाए तो तीन मैच में बैटिंग से ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है और पांच मैच में चार विकेट भी इनके नाम है। लेकिन इनकी सिलेक्शन परसेंटेज की बात की जाए ना भाई बहुत डाउन है और बैटिंग ऑर्डर भी टॉप में है। आज के मैच का ट्रम्प कार्ड है ये, ठीक है, इसीलिए हमने ट्राई किया है मोहम्मद हफीज को कंफर्म। आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर, तो, कर सकते हो इस मैच में ग्रैंड लीग में, ठीक है। चलिए और साथ में भाइयों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मोहम्मद नवाज, रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, 33 जीरो विकेट, 9 रन जीरो विकेट, 18 run zero wicket, 17 run zero wicket, एक रन एक विकेट। मतलब रिसेंट पांच मैच की बात की जाए ना तो एक मैच में एवरेज परफॉर्मेंस और चारों मैच में फ्लॉप रहा है। बॉलिंग से पांच मैच में सिर्फ एक विकेट इनको मिला है। इनका सिलेक्शन परसेंटेज की बात की जाए ना लगभग 80% लोगों ने इनको सिलेक्ट करके रखा है अपनी टीम में, तो इनको ड्रॉप करके आप मोहम्मद हफीज के साथ रिस्क ले सकते हो भाई ग्रैंड लीग में, ठीक है। चलिए बाकी यहाँ पे डब्ल्यू हसरंगा, पिच मतलब पिच का कंडीशन कुछ भी हो हसरंगा को विकेट मिलने वाला है अगर सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग आए तो, ये बात को ध्यान में रखना, ठीक है। हसरंगा का रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, नौ रन एक विकेट, छह रन तीन विकेट, चौदह रन एक wicket, thirty one run एक विकेट, फिफ्टी फाइव रन एक विकेट, हर मैच में विकेट मिल रहा है हर मैच में। और बैटिंग से भी लास्ट मैच में कुछ खास मतलब 55 जैसे ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस इन्होंने दिया है और एक मैच में 31 जैसे एवरेज परफॉर्मेंस दिया है। इंपॉर्टेंट पिक रहेगा स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों के लिए, तो ये बात को ध्यान में रखना। बाकी यहाँ पे खुशदिल शाह देखने को मिलेगा मुल्तान सुल्तान की तरफ से। देखिए स्पिनर को कुछ खास मदद मिलने वाला है नहीं इस इस वेन्यू में, ठीक है, इसीलिए आप इनके ऊपर थोड़ा रिस्क ले सकते हो, ठीक है। लास्ट पांच मैच की बात की जाए ना तो तेरह रन दो विकेट, बारह run zero wicket, twenty three run zero wicket, चालीस रन जीरो विकेट, बारह रन जीरो विकेट। तो भाई लास्ट पांच मैच में से दो विकेट मिला है और बैटिंग से दो मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, चालीस और तेईस का, और बाकी तीनों मैच में फ्लॉप रहा है। तो भाइयों स्मॉल लीग में आप इनको ड्रॉप कर सकते हो, हाँ ग्रैंड लीग में आप जरूर ट्राई कर सकते हो। ये रहा ऑलराउंडर सेक्शन का कुछ लेखा जोखा। तो हमने यहाँ पे एम हफीज को कंफर्म अपने टीम में ट्राई किया है। साथ में भाइयों हम यहाँ पे क्या करेंगे, डब्ल्यू हसरंगा को ट्राई करेंगे मोहम्मद हफीज के साथ, ठीक है। बाकी यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं। तो बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्यों अहमद, ठीक है, रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो लास्ट पांच मैच में सिर्फ दो चार विकेट मिला है, दो विकेट, और बाकी ती, लगातार तीन मैच में zero wicket zero wicket zero wicket, wicket less रहा है, और लास्ट मैच में इनको दो विकेट मिला है, ठीक है। स्पिनर है, इस मैच में एक विकेट मिलने का चांस बहुत कम है। सेकेंड इनिंग्स में अगर हो तो आप जरूर ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। और साथ में यहाँ पे नसीम साहब को देखने को मिलेगा। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, पांच विकेट, तीन विकेट, चार विकेट, दो विकेट, एक विकेट, हर मैच में विकेट मिल रहा है। स्मॉल लीग और head to head grand league must pick रहेगा हमारा, और इसलिए हमने यहाँ पे ट्राई किया है नसीम शाह को। और साथ में भाइयों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एम हसनैन, रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, लास्ट पांच मैच में पांच विकेट इनको मिला है, ठीक है, पांच मैच में पांच विकेट इनको मिला है। स्मॉल लीग में आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। साथ ही साथ भाइयों यहाँ पे बात करते हैं मुल्तान सुल्तान की। यू मीर रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, यानी कि यहाँ पे सात विकेट इनके नाम है पांच विकेट पांच मैच में, ठीक है। और हाँ भाइयों इस मैच में यू मीर को मैं ड्रॉप करने जा रहा हूँ स्मॉल लीग से, क्योंकि पिच जो है वो पेसर को सूट कर रहा है। तो यू मीर के स्पॉट में मैं शाहनवाज धानी के साथ जाऊंगा इस मैच में। मैं थोड़ा रिस्क लेने वाला हूं, अगर आपको सेफ जाना है तो आप जा सकते हो यू मीर के साथ, फॉर्म बहुत ही अच्छा है। और साथ में यहाँ पे अखिल हुसैन देखने को मिलेगा आपको। देखिए अखिल हुसैन का रिसेंट फॉर्म, दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, हर मैच में विकेट मिल रहा है, बीच में एक मैच में विकेट लेस रहा है, ठीक है। और साथ में भाइयों आई जनत आपको देखने को मिलेगा। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए, लगातार तीन मैच में दो विकेट करके छह विकेट मिला है। पांच मैच की बात की जाए ना तो सात विकेट इनके नाम है। इंपॉर्टेंट रहेगा, इसीलिए हमने कंफर्म अपनी टीम में ट्राई किया है। ड्रीम टीम में आने का चांस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और साथ में एस गोल आपको देखने को मिलेगा। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, यानी कि पांच मैच में चार विकेट इनके नाम है। ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में रिस्क पिक रहेगा। तो भाइयों ये रहा बॉलिंग सेक्शन का कुछ लेखा जोखा। आइए फाइनली बॉलिंग सेक्शन को फिल कर लेते हैं।
तो मेरे भाइयों यहाँ पे एम हसनैन को टीम नंबर वन में ट्राई करेंगे और साथ में बाकी इस स्पॉट में अखिल हुसैन को ट्राई करेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो आंख बंद करके मैं मोहम्मद हफीज़ को कैप्टन ट्राई करूंगा इस मैच में और वीसी ट्राई करूंगा मोहम्मद रिजवान को, ठीक है। ये रहा भाइयों टीम नंबर वन का कॉम्बिनेशन। यहाँ पे चलते हैं दूसरे टीम पे। तो दूसरी टीम पे हम क्या करेंगे, एस सरफराज अहमद को ट्राई करेंगे, ठीक है। सरफराज अहमद के साथ यहाँ पे क्या करेंगे, इफ्तिखार अहमद के जगह पे एस शकील को ट्राई करेंगे, ठीक है। फॉर्म ठीक ठाक है, रिसेंट फॉर्म और सिलेक्शन परसेंटेज भी डाउन है। चलिए बाकी यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे हमने एस मसूद को ट्राई ट्राई किया है और के पोलार्ड को ट्राई करेंगे दूसरे टीम पे। यहाँ पे अगर यहाँ पे अगर सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग कर रहा है मुल्तान सुल्तान तो हम क्या करेंगे, यू खान को ट्राई करेंगे, यू खान को टीम नंबर टू में। यहाँ पे ऑप्शन रहेगा, ठीक है। फर्स्ट इनिंग्स में किरण पोलार्ड और सेकेंड इनिंग्स में यू खान रहेगा, ठीक है। चलिए और बाकी यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पे खुशदिल शाह को टीम नंबर टू में ट्राई करेंगे मोहम्मद हफीज के साथ। बॉलिंग सेक्शन की बात आई तो देखिए बॉलिंग सेक्शन में क्यू अहमद और इस स्पॉट में हम ट्राई करेंगे एस गोल। अब चलते हैं यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन की तरफ। देखिए यहाँ पे कैप्टन ट्राई करेंगे डेविड मिलर को और वाइस कैप्टन ट्राई करेंगे नसीम शाह को, ठीक है। तीसरे टीम पे चलते हैं। तो मेरे भाइयों तीसरे टीम में ये जो स्पॉट है ना ये नहीं रहेगा, यहाँ पे हम शिफ्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम शिफ्ट करेंगे, यहाँ पे शिफ्ट करके एस अहमद और साथ में इस स्पॉट में हमारा रहेगा मोहम्मद रिजवान, यानी कि दोनों विकेट कीपिंग हमारा चाहिए टीम नंबर थ्री में, ठीक है। चलिए बाकी तीन स्पॉट, तीन स्पॉट में क्या करना है, शान मसूद को बैक करेंगे टीम नंबर थ्री में, शान मसूद को बैक करेंगे टीम नंबर थ्री में और Jason Roy David Miller confirm pick है, ठीक है। चलिए बाकी इस स्पॉट में क्या करेंगे, इस स्पॉट में हम क्या करेंगे, मोहम्मद नवाज को ट्राई करेंगे, खुशदिल शाह टीम नंबर टू में और मोहम्मद नवाज है टीम नंबर थ्री में, एम नवाज, ठीक है। चलिए बाकी यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन बचता है। बॉलिंग सेक्शन में क्या कर सकते हो आप, आप यहाँ पे एम हसनैन को ट्राई कर सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा टीम में, एम हसनैन। और बाकी एक स्पॉट में एस गोल को ट्राई करेंगे। कैप्टन और vice captain, captain Jason Roy, ठीक है, और वाइस कैप्टन आई जनत, ठीक है। तो ये रहा भाइयों ग्रैंड लीग का तीन टीम कॉम्बिनेशन कैप्टन और वाइस कैप्टन के साथ। यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस आता है, प्लेइंग इलेवन में थोड़ा बहुत चेंजेस आता है, तो मैं टेलीग्राम पे फाइनल अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा। और हाँ भाइयों, आज गिव अवे में आपको बताना है कि ड्रीम टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन बनेगा। आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर डाल देना। और हाँ भाइयों, कॉम्बिनेशन में भी अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट छोड़ सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको हमारा प्रेडिक्शन कैसा लगा है। मिलते हैं अगले और एक ज़बरदस्त प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए खुद का ख्याल जरूर रखिएगा। जय हिंद।